सीता नव्मी जिसे सीता जयनती या जान की जयनती के नाम से भी जाना जाता है ये दिन माता सीता के जन दिवस के रूप में मना जाता है स्त्रियों के लिए ये त्योहार विशेश महत्व रखता है इस दिन माता सीता की पूजा करने से सुख सम्रद्धी, सौभाग्य और वैवाहिक जीवन में खुशाली आती है इस दिन कुछ विशेश कार्य करने से आपके जीवन में स्थिरता आएगी और सभी परिशानियों से छुटकारा मिल सकता है तो चलिए जानते हैं सीता नवमी पर किये जाने वाले इन विशेश कार्यों के बारे में सीता नवमी के दिन रखें वरत सीता नवमी के दिन वरत रखने से आपको पुन्य की प्राप्ती होती है इस दिन आप निर्जला वरत या फिर फलाहार कर सकते हैं ध्यान रहे कि वृत के दौरान आप नमक, मसाले और तेल का सेवन न करें, संध्याकाल में वृत का पारण करें सीता नव्मी के दिन दान करना बहुत शुब माना चाता है सीता नव्मी के दिन आप गरीबूं, जरूरत मंदों या भ्रामनों को अन, वस्त्र, दवा या धन का दान कर सकते हैं इस से आपको शुब्वलों की प्राप्ती हो सकते है सीता नव्मी के दिन कन्या पूजन करने से भी विशेश लाब प्रात होता है इस दिन आप नौ कुमारी कन्याओं को भोजन करा सकती हैं इसके अलावा इस दिन आप उन्हें लाल चुन्री, फल, मिठाई और दक्षिना भी दे सकती हैं इससे आपके घर में सुख सम्रिद्धी बनी रहेगी सीता चरित्र का पाठ सीता नवमी के दिन सीता चरित्र का पाठ करना बेहत लाबकारी माना चाता है सीता चरित्र में माता सीता के जीवन चरित्र का वर्णन होता है इसका पाठ करने से माता सीता का आशिरवाद प्राप्त होता है